मुंबाई हाई कोट ने ये बात कही कि सुशान सिंग राजबूत का चेहरा देखके समझ में आता था कितने वो सोबर इंसान थे तो ये मुँपे तमाचा मा रहा है रिया चकरवर्ती और इनकी गैंग को जो ये कहती थी कि वो चरसी था वो गजेडी था उनके परिवार में कमीती उनकी बेहनों के साथ उनका रिष्टा नहीं था कि कोई फिल्म आने वाली है जिसका नाम चेहरे है तो जिस वेक्ती का चाल चेहरा तीनों ना हो और चाल चरित्र चेहरा जनता के सामने हो उसकी अगर फिल्म भी आएगी आप यह सोचिए तो जनता जिस तरीके से उसको डिसलाइक करने वाली है और मुझे तो लगता है संचित अगर कोई रिकॉर्ड जो गिनीज भी को वर्ल्ड रिकॉर्ड और कोई शुषांत को उनके मरने के बाद जिस तरीके से उनको बदनाम किया उनकी फैमली को बदनाम किया हम लोग किसी भी हाल में उसकी फिल्म नहीं चलने देंगे हम तो तुम जिस दिन पहले इनका ट्रेलर आएगा हम उसी दिन से बिलकुल कमा कसके बैटे हुए है कि डिसलाइक ह हमारे बीच से गए हुए एक साल भी नहीं है और वहीं उनकी जो सोकॉल गल्फरिंड थी रहे है चकरवर्ती वो अब फोटोस डालना स्टार्ट कर दिया है उनहीं के करीबी मित्र जो रोडीज के जज्ज थे लक्षमन उन्होंने उनके साथ फोटो डाली और फोटो में हम सब भी नहीं था वो जो जूट का पुलिंदा और जूट की स्क्रिप्ट लेके वो बैठी थी तो दुखी तो वो उस समय भी नहीं थी और जिस तरीके से कल से हम लोग सोशल मीडिया पर किसी एक उनके मित्र के साथ उनकी फोटोग्राफ्स देख रहे है तो उसमें भी अग कई वो जसका करोंड और जिस तरीका से नहीं नाशनल प्लेटफॉर्म पर आके सुषान सिंग राजपूत उनके पिता को बदनाम करने की कोशिच की बॉंबे कोट में उनकी सिस्टर्स को गसीटा हुआ है उनके खिलाफ F.I.R. की हुई है तो हम भी एक भी मौका नहीं छोड़ेंगे ऐसी किसी विशकन्या को या ऐसी किसी भी गंजेडी जो चरसी परिवार है जिनके भाई जो है अभी जेल से हो कि आए तो हम भी उनकी कहीं से कि उनकी रिस्पेक्ट मिए सकते कि आप शुचान सिंगराजपूत की उनके परिवार ही रखी वो हमारे सन्चित नहीं होने के बावजूद जब आज हमारे में ऐसे सार नहीं है आज वह अपनी बात को हमारे सामने नहीं रख सक्थे आप और ब्ले और या नशा नहीं करती एक भी मौका नहीं छोड़ेंगे आपको और इक्सपोस करने में मैं सबसे बड़ा सवाल यहां पर आता है जैसा है कि आपने यह चीस बोली कि अब वो अपनी पर्सनल लाइफ में कुछ भी करें किसी को कोई दिक्कत नहीं है तो जो इनका जो डबल फेसिस जो इनका दो दो चेहरे हैं जो दो चरितर हैं क्या कहीं गया आपसके बाद देखे उस इंटर्व्यू पर तो पूरी दुन्या हसी उसी इंटर्व्यू के बाद उस चैनल की टियारपी भी गिर गई जबकि वो चैनल बहुत अच्छा काम कर रहा था लेकिन उस एक इंटर्व्यू के बाद लोगों ने उस चैनल को पसंद नहीं किया जो जो दोरे चेहरे की बात करें जो बड़ी बड़ी फिल्मे लेके आना चाहते है कुई फिल्म नहीं चलने वाली संचेत उसका करियर खतम हो चुका है क्योंकि जिसने हमारे सुषान की के बा바 रे में नहीं बोला सुषान को उनके मरने के बाद जिस तरीके से उनको बदनाम किया हम लोग किसी भी हाल में उसकी फिल्म नहीं चलने देंगे, हम तो तुम जिस दिन पहले इनका ट्रेलर आएगा, हम उसी दिन से बिल्कुल कमल कसके बैठे हुएं कि डिसलाइक हमें शुरू कर देना है मैम दो दिन पहले जो शुषान सिंग राजपूत की तरफ से जो केस लड़ रहे हैं वो अभी मुंबई गए थे फिजिकल हेरिंग के लिए तो वहां पर यहां पर सबसे बड़ा सवाल यह आता है कि रहा चकरवर्ती ने उनके खिलाफ केस कर रहा था तो क्या जो वो कहती थी रहा चकरवर्ती कि मैं शुषान से इतना प्यार करती हूँ क्या कोई लड़की जो एक लड़के से इतना प्यार करती क्या वो उसकी फैमिली पर इस तरीके के जूटे आरोप लगाईगी इस तरीके से उंगलियां उठाएंगी संची देखे प्यार एक ऐसा शब्द होता है कि जिस प्यार में अगर कोई किसी तरह का प्यार हो चाहे कोई लड़के लड़की का आपस में प्यार हो परिवार का प्यार हो बाई बेन का प्रिवार प्रेम उसने हैं कैसी चीज होती है जिसमें आप किसी को बदनाम नहीं कर स क्योंकि जो लाइस्टाइल वो जीती थी पैरेस जाती थी जो कपड़े पहनती थी उन्होंने का कि मैंने 35,000 रुपए सुषान सिंग राजपूत के अकाउंट में डाले क्योंकि उन्होंने मेरे हैर और मेकप के पैसे दिये थे कौन से मिडल क्लास लड़की है जो 35,000 के मेकप वो बाल कटवाती है तो कहीं न कहीं वो सारे पैसे सुषान सिंग राजपूत के हो सकते थे अभी तो मालो एडी की जान चली रही है काफी चीज़े सामने भी आएंगी जिस तरीके से सुषान सिंग राजपूत के अकाउंट से 50 लाग रुपे एक टैलेंट कंपनी को जाते वो ही 50 लाग रुपे वापिस रिया चकरवर्ती के अकाउंट में आते हैं रिया चकरवर्ती की एक भी बड़ी फिल्म नहीं है 100 करोड की किटी की 500 करोड की किटी की ये लाइफ स्टाइल आप कैसे मिंटेन करती थी तो बेसिकली अब सुषान तो है नहीं हमारे बीच तो र लेकिन ऐसी महिला पर जिसने सुषान सिंग राजपूत पर चरित्र पर सवाल उठाए है वो महिला की कैटेगरी में आती नहीं हम तो उनको दैत्यों की कैटेगरी में रखते हैं क्योंकि आपने सुषान की बदनामी की है फैंस आपको छोड़ेंगे नहीं और जिस तरीके स अप लगातार उनकी बहनों के बारे में जो उनकी वकील है विकास सिंग अभी परसों जो हिरिalter हुई है आप सोची है कि हाइक कोट ने मंभाई हाइक कोट ने एप सुषान सिंग राजपूत का चेहरा दें के समझ में आता था कितने वह सोबर इनसानन थे तो यह मुह पर त कि लाव आपने मुंबाई में F.I.R की हुई है उस F.I.R के तहत यह जो केस चल रहा है उसकी हेरिंग ते जिसमें विकास सिंग गय थे अभी वो फैसला भी कोर्ट ने सुरक्षित रखा हुआ है अभी उसकी सुषान simply next hearing about February दो जैनवरी जो डेट डी गई है उसमें है लेकिन अगर आप किसी परिवार को बदनाम करने की कोशिष करती है और यह कहती नहीं कि मैं सुषान को बहुत प्यार करती थी कोई भी लड़की अगर כिसी सुषान्त को बदनाम करने में कोई कमी नहीं छोड़ी तो जनता भी कोई कमी नहीं छोड़ेगी वैसे तो जो सोशल मीडिया पर लोग लिख रहे हैं कई बार सुनके और देखें खराब लगता है कि आप किसी लड़की के बारे में बोल रहे लेकिन जब याद करिये कि इन्हो तोहीं प्रियांका दीधी September 10 जो सुषान की बेहन उनके बारे में क्या नहीं बोला आज तक चारो बेहनों ने कुछ भी आके सामने से इनके बारे में नहीं कहा लेकिन इन्हों ने कोई कसर नहीं छोड़े कीचड के लिए हम डबल प्रहार के लिए तैयार है पृति है की शुषान झराजपूत का जो केस है वो कितना जाधा सेंसेटिव है और अब और भी जाधा हो चुका लेकिन वहीं अगर हम बात करें रहा चकरवर्ती कल जब ये पिक्चर पोस्ट की गई थी राजीव लक्षमन द्वारा उस पर लोग ट्रोल करने लगे उनको उसके बाद उन्होंने डिलीट कर दी और उन्होंने एक पोस्ट करके उसमें ये लिखा कि रहा चकरवर्ती और हम द लिखारी चीज़े सोची समझी ती जो भी कुछ हुआ ये सब कुछ स्क्रिप्टेट था क्या लगता अपको अधिके उनको हाइलाइट होने का बहुत शौक है इसलिए वो अपने आपको मिडल क्लास कहती है लेकिन मुझे धान नहीं है इस देश में अगर 130 करोर 35 करोर कि सोगों को सब्सक्र ठीके चैएल बनाते हैं हम विवेका नन जी की जैंति आने वाली हम विवेका नन जी की बारे में उनके परिवार उनके खान्दान को डूढ़ेंगे इंटे उनके इंटव्यू की रहें को उप्वो की अइक उसकी वज़े से वापस लाइम लाइट में आ जाएंगी और मैं तो आगाहा करूंगी उन भाई साफ को जिनके साथ इन्होंने तस्वीर डाली है कि भाई सुषान सिंग राचबूत के साथ जो हुआ वो पूरे विश्व को पता है आपको अपनी अगर जिन्दगी इमेज जी इवन में एंटर करेंगी उसके परिवार को खतम कर देंगी